नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम अजय है और आप देख रहे हैं AKV technical. तो आज हम इस glass tube heater को repair करना सिखाएंगे। देखिए यहाँ पे दो फिलामेंट लगे हुए हैं, एक नीचे में जो ये वर्क कर रहा है और जो ऊपर में लगा हुआ है ये वर्क नहीं कर रहा। ठीक है, तो इस फिलामेंट को हम लोग किस तरह से बनाएंगे तो उसी को मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। तो चलिए इसे झटपट हम लोग खोल लेते हैं। खोलने के लिए देखिए दोनों तरफ से स्क्रू लगा हुआ है, तो ये दोनों तरफ से हम लोग सारे स्क्रू को बारी बारी से खोल लेंगे और थोड़ा सा सावधानी पूर्वक खोलना पड़ेगा क्योंकि ये ग्लास के अंदर फिलामेंट लगा हुआ है। ठीक है, तो अगर ज़बरदस्ती करेंगे तो ये ग्लास टूट सकता है जो बहुत ही कॉस्टली है। ठीक है, तो इसे देखिए मैंने साइड साइड से खोल लिया है और इसमें जो ये प्लेट लगा हुआ है इसे भी हम खोल लेंगे क्योंकि नीचे का स्विच थोड़ा सा ढीला है तो उसे भी टाइट करना है। ठीक है, तो बारी बारी से खोल लेना है चारों तरफ। ये देखिए ये स्विच लगा हुआ है। ये स्विच इसलिए लगा हुआ है कि जब आप नीचे रखेंगे तभी ये ऑन होता है। ठीक है ना। ये देखिए ये हमारा ग्लास ट्यूब का कनेक्शन है, ग्लास ट्यूब जो एलिमेंट है उसी का कनेक्शन है। तो इसे हम पहले ओपन कर लेंगे, ऊपर वाले नट को हम लोग को खोल लेना है। ठीक है, तो थोड़ा सावधानी पूर्वक इसे हम लोग खोलेंगे ताकि अंदर का जो नट है वो हिले नहीं। ठीक है, ऊपर से आराम से इसे खोल लेना है और इसे इसी के ऊपर में फिर से लगा देना है। ठीक है, और दूसरे साइड भी हम लोग वही करेंगे, दूसरे साइड भी हम लोग उसी तरह से इसे खोल लेंगे। इधर भी उसी तरह से आराम से धीरे धीरे खोल लेंगे। नीचे के नट को ढीला, ऊपर वाले नट को ढीला करेंगे और नीचे वाले को कुछ नहीं करना है। ठीक है, नहीं तो टूटने का डर है। और इसे इस तरह से आसानी से निकाल लेना है और ऊपर में इसके नट को उसी तरह से टाइट कर देना है हल्का सा। ठीक है, अब क्या करेंगे, इसके जो क्लिप जो लगा हुआ है देख रहे हैं आप, नीचे से जो टाइट किया हुआ है उसे हम लोग, ये देखिए ये जो क्लिप है इसे थोड़ा सा सीधा करके इसको इस तरह से प्लायर से आप सीधा कर लें इसे, और इसमें जो ये क्लिप लगा हुआ है इसे निकाल लेना है। इसे भी सावधानीपूर्वक निकालना, नहीं तो पूरा ग्लास आप ये देखिए, ये जो देखिए पूरा वापस ये हाथ में आ जाएगा। तो इसे थोड़ा सावधानीपूर्वक खोलना है। जो स्टील का प्लेट जो लगा हुआ है उसे सबसे पहले उसे हम लोग को निकालना है, ठीक है। ये चीनी मिट्टी का जो कनेक्टर है उससे ये स्टील वाले प्लेट को निकाल लेना है। ये देखिए, इसे थोड़ा सा लिटा कर निकालना पड़ेगा। ये देखिए, धीरे धीरे इसे वापस एक ओर से खींच लेना है, आराम से, धीरे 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 धीरे। ये देखिए निकल गया। और यही देखिए, ये देखिए ये टूटा हुआ है, ठीक है। तो और इसका जो एलिमेंट है वो देखिए नीचे में है, ठीक है। तो आज हम लोग उसी को repair करेंगे, ठीक है। repair करने के लिए क्या करना होगा, इसके जो इस जो फिलामेंट आपको दिख रहा है उसे हमें थोड़ा सा बाहर खींचना पड़ेगा। किसी भी तरह से उसे थोड़ा सा बाहर निकालेंगे और उसे टाइट करना है अपने चीनी मिट्टी के जो कनेक्टर दिया है उसमें, ठीक है। तो ये देखिए, ये हमने निकाल लिया। इसको थोड़ा सा रिंग बनाकर इसे रिंग बनाएंगे और नट बोल्ट की मदद से इसे टाइट करेंगे चीनी मिट्टी में ये इसमें, ठीक है। तो इसे हम खोल लेते हैं। देखिए ये इस तरह से खुल जाएगा। और इसमें वाशर फर्स्ट में ऊपर में वाशर लगा देंगे, ठीक है। वाशर को लगाने के बाद देखिए वाशर लगा हुआ है और इसमें दो वाशर है, ठीक है। पहले वाले जो एलिमेंट का जो हिस्सा था वो निकाल लेंगे और इसे रिंग, थोड़ा सा रिंग बनाएंगे और रिंग बनाकर इस बोल्ट में लगा देंगे। ये इस तरह से इधर से इसे लगाएंगे और इसे लगाने के बाद फिर से एक वाशर इसके ऊपर लगा देंगे ताकि कनेक्शन थोड़ा सा टाइट हो, ठीक है। अब ये होने के बाद ये थोड़ा सा अच्छा से टाइट करना पड़ेगा। अब देखिए ये हो गया। अब इसमें हम आराम से इसे अच्छी तरह से टाइट कर देंगे ताकि वो वहाँ से स्पार्किंग ना हो, ठीक है। इसे अच्छी तरह से टाइट कर देंगे। ये देखिए इसे अच्छी तरह से फुल टाइट करना है, लूज नहीं होना चाहिए, ठीक है। स्क्रू ड्राइवर और प्लायर की मदद से इसे अच्छी तरह से टाइट कर दें। एक ज़रा सा ढीला नहीं होना चाहिए, नहीं तो स्पार्किंग हो सकता है, ठीक है। ये इस तरह से पूरे टाइट कर दें और दूसरी तरफ भी हमें वही करना है और इसे इस तरह से लगा दीजिए और दूसरे तरफ का जो ढीला हो गया पॉइंट उसे भी हम लोग टाइट कर लेंगे। ये फर्स्ट वाले नट को पहले खोल लेते हैं और स्क्रू ड्राइवर की मदद से इधर इसे भी टाइट कर लेंगे। चलिए देखिए ये टाइट हो गया है। अब इसे वापस हम इसके बॉडी में फिट कर देते हैं। अब इसे अच्छी तरह से बॉडी में फिट करना है, लूज कनेक्शन नहीं होना चाहिए। देखिए इस तरह से मैंने रट को डाल दिया है, ठीक है। और ये देखिए ग्लास ग्लास रॉड को यहाँ पे इस तरह से फिट कर देना है। क्लिप में अच्छी तरह से फंसा लें और इसके जो वायर हैं वो अच्छी तरह से नीचे में प्लास की मदद से, दो प्लास की मदद से आपको इसे टाइट करना है, ढीला नहीं छोड़ना है, ठीक है। ये देखिए इसके क्लिप को अच्छी तरह से आपको फंसाना है ताकि वो लूज ना हो और गर्म होने के बाद वो गिरे नहीं, ठीक है। जिस तरह से आपने खोला था उसी तरह से इसे इस तरह से टाइट कर दें और वायर को अच्छी तरह से यहाँ पे इस तरह से लगा दें। अगर कोई भी डाउट हो तो हमें आप कमेंट बॉक्स में आप बता सकते हैं। देखिए इस तरह से नीचे वाले नट को पकड़कर ऊपर वाले को इस तरह से टाइट करना है, डायरेक्ट इसे टाइट नहीं करना, नहीं तो अंदर से वो लूज हो जाएगा, ठीक है। और सेम वही हम लोग हम लोगों को दूसरे तरफ भी करना है। नीचे वाले को नोज प्लायर से पकड़कर ऊपर वाले को इस तरह से टाइट कर देना है।
चलिए देखिए ये टाइट हो गया है। अब हम लोग क्या करेंगे, बॉडी को वापस हम लोग उसी तरह से टाइट कर देंगे जिस तरह से हम लोगों ने खोला था। तो खोलते समय आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है किस तरह से आपने आप लोग खोल रहे हैं, वो थोड़ा सा हम लोग को याद रखना है कहाँ कहाँ से स्क्रू आपने खोला है, उसी तरह से सेम पोजीशन पे उसी तरह से हम लोग को फिट कर देना है। तो देखिए आप ये हम लाइन में लगा दिए हैं। देखिए लाइन में लगा रहा हूँ मैं, और लगाने के बाद देखिए इसमें लाइन आ चुका है। और अभी हम आपको ऑन कर कर दिखाते हैं। ये देखिए लाइन आ गया। अब ये देखिए फिलामेंट जो है वो हीट होना चालू हो गया है। ये देखिए ऊपर वाला अब हीट होने लगा है, ठीक है। और इससे स्विच को घुमाने से देखिए दोनों heater ये अपने आप चालू हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से आप भी अपने इस room heater को घर में बना सकते हैं। तो कैसा ये ये वीडियो मेरा कैसा लगा ज़रूर बताएंगे कमेंट करके। तब तक के लिए धन्यवाद।